प्यारे दोस्तों, नमस्ते, कैसे हैं, आप सभी लोग मुझे उम्मीद हिए, आप लोग अच्छे होगे, तो देखो बच्चों, हम लोगो नी यजो चैप्टा No.5 यह बहुत हो स्टार्ट किया है, इसमें हमारा लेक्चर No.1 हो चुका है, बारिश के बारे में कैसे हमारे पृत्वी के ऊपर बारिश होती है और इसके कितने प्रकार होते हैं यह भी हम यहाँ पर समझने वाले हैं ठीके दोस्तों तो आज का वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट रहने वाला है और यह एक्जाम पॉइंट ओफ यू से भी इंपोर्ट समझते तो इसके पूर्ण वरिशा के बारे में प्रकार में इसके प्रकार भी में तो आपको क्या होगा सुनाते रहो आप यह एक्टीवіटिय कर सकते हो तो आप यह निरिक्षन में आप जानते हो लिए रगती होंगी तीकर आपलों भी लेना में तो पुर सब्दोना और बरनी कर लोगे ऐसे के बाद ऊपर वाढ़ साथी चैनी में कि च्रीन चया वática टोचे लगा देना लगाना कि उसमें चेद ना हो जाए इतना का मैंने कर लिया पर उसके बाद हम क्या करेंगे जो बर्णी इना उसमें पानी डालेंगे एक दम खॉलता हूँ पानी डालीगा बहुत गरम जिसके अंदर से भाप निकलतीओ और पूरे बाग में डालना बस एक तीसरे वाले हिस्से में यानि दो भाग आपको क्या करना है खुला छोड़ना है बागी एक भाग में पानी भरना अब पानी भर दिया आपने फिर उसको अच्छे से पूरा धक्कन से बंद कर तो ठीके और फिर क्या करोगे धक्कन के ऊपर बरफ रखना और जो मुट्टी बर पर रख देना ठीक है ऐसे करके रख देना फिर आप थोड़ी तेर बाद वहां पर क्या देखोगे कि वारिश जैसा जो महौल है वह बन जाएगा कहां पर बनेगा वह बॉटल के अंदर बहार नहीं बनेगा आप सुचो कि बाहर बारिश होने लगी कि ऐसा नहीं होगा ठीक ऐसे कहां बाब आप अदर की तरफ जाने कुशिश करते था ऐसे जब ऑर बरफ के संपर्क में आया चीए वह तो बूंदों में बदलनी हमारे मनलफ बड़नी जो थी उसमें गिरने लगा थीक है तो यही जिस प्रकार से यले बड़नी के अंदर हुआ वैसे है वायू मंडल, समय बारिश जहां है ठीक है दोश्तों तो कैसे वह समय को होता है थीक है नहीं अभाशत राम समय सुझत है हमें पानी के कोशिस करती है यह हमारी हवा है वह ऊपर और जाने के कोशिस कर रही है और पिर उपने बन जाता है । आicia पानी की और यह जो जलकर स्क्रतियार हुए है जल कर यह यह पानी की बूंदे C और बादलों नोटे हो जाते हैं और जब यह मोटे हो जाते हैं इनका संबहु नहीं, बिन्दास मौझ मस्ती में लेकिन जब यह हो जाते हैं हलके तो फिर बादल इनको रोक नहीं पाता ही उपर नहीं पाते है और फिर नहीं कई और फिर होता है कि नीचे यह कि पste ऊती है ना चाल केती है और ने प्रतिरों। नोलड़ी है aghan ce sonalありがとうございました वर्षा यह मुक्पी waarna आपके समझ में आएंगे बिल्कुल भी टेंशन मत लेना आओ मैं आपको तीनों वर्षा के बारे में खूब अच्चे से बता देती हूं ताकि आपको हमेशा याद रहे ठीक है डाइग्राम के माध्यम से भी हम समझेंगे और उदर जो एक्स्प्लेनेशन दिया है उसके माध क्रति रहे बिल्ष को मैं प्रित्व में विष्वत क्या होती इसके आज पास के प्रदेश की जारी है इसमें यहाँ पर सूरह की उस्मा मतलब यहां पर पूरी लंबवत परती है इसलिए यहाँ पर ज्यादा गर्मी होती है यहां पर यह थन्डी हवा की वाष्प धारन छमता कम होती है सुनते रहना मैं आपको क्या क्या बता रही हूँ पहले मैं आपको यहां का जो इटमस्पेर गरम हुआ फिर यह जो हवा है यह उपर जाने कोशिश कर रही है अब क्योंकि ऊपर जाकर यह थन्डी हवा अब यो ठंडी हवा की वास्प धारन छमता है ना प्यारे दोस्तों वो कम होती है गरम हवा की जादा होती है ठंडी हवा की कम होती है इसलिए हवा में सित वास्प का क्या हो जाता है सगनी भवन हो जाता है क्योंकि ये जादा वास्प लेकर के चली थी अब ये ऊपर जाने के बाद ठंडी हुई और ठंडी हवा की वास्पधारण जमता कम होती है जिसके वज़े से क्या हो जाता है इसका सगनी भवन हो जाता है यानि ये चोड़े-चोड़े बुंदों में बदल जाता है पानी के ठीके और सगनी भवन होकर के जलकर तयार हो जा देख दो-पहर में एट्मोस्फोयर कापी गरम होता है और यह जो हवा हवा है वह उपर जाने लगती है फिर ओपर जाने के बाद ठंडी होते है फिर शाम के टाइंप रॉपर बारिश कर देती है तो इसे लिए बुला गया है दो-पहर के बाद क्योंकि दोपहर में ही ज्यादा गर्मी रहेंगी तो ज्यादा हावा गरम होगी इसकी वात्पधारन शंता भी बढ़ेगी और फिर वह उपर जाकर करके ठंडी हो करके पानी नीचे गिरेगा ठीक है और बादल भी गड़ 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 गरस्ते हैं अफरिका के कांगो नदी का कच्छार और दक्षडी अमेरिका के एमजन नदी के कच्छार के विश्वत वृत्तिय भागों में आरोही प्रकार की वर्षा होती है इस प्रकार की वर्षा का प्रदेश प्रित्पी पर बहुत ही आरो ही आरो ACE यह तो यहां मतलब एसया लिकर यहां आद करने की खरना औरโहार मतलब इसका और दर ना यहां पर अवह उसरे करें तो यहां मतलब ढने करक्दी और बादल बनाएगी यहां पर इसके अंदर पानि यह थे क्योंक一次 वास्त दाब होने से सगनी बहुन और सगनी बहुन बारिश के रोप में गर जाएंगे हमारे अबर नौरमल रस वर्षा प्रतिए 11 वर्षा झाड़atif हम इसमें समझतें प्रतरकर आपके समझेगा दूसरे वर्शा के हम बात करेंगे प्रतिरोधी प्रतिरोधी मतलब रोकना पर समझेगा कि प्रतिरोधी वर्षा कुछ इसी प्रकार से होती है पहले हवा पर बारिश होती है तो हैसे होता है यहां पर आपको इस प्रकार के वर्षा देखने के लिए मिलेगी प्रति रोधी वर्षा ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि यहां पर क्या है यहां पर आपका समुद्र यह पूरा समुद्र है ठीक है अब गर्मी आई गर्मी हुआ सूरज से गर्मी पड़ी तो क्या होगा यहां का तो यह पर मतलब यहां पर मतलब अइयर रहेगी इसके अंदर बहुत जादा जहाएंगे वॉटर वेपर आने के बाद फिर जब फिर इधर जाने के कोशिश करेगी इहां पर क्या यहांपर जो आपका सहायाध्री माउंटन ना वह इसको रेजिस्ट मतलब रोकेगा देखो जैसे यह मालों यह हवा इधर जाने की कोशिच कर रही है लेकिन यह आगया पहाड अब इसने इसको रोक लिया नहीं तुम आगे नहीं जा सकते है ना तो ऐसे करके जब इसने इसको रेजिस्ट कर लिया तो अब यह क्या करेंगे यही पर तो आगे चुम आपके और यहीं पर हैंगे फीया जए बादल बनाएंगे और फिर यह बहुत चा करेंगे अब बारिस होने के बात यह जो हवाई है वो अब इधर जाएंगी तो यहीं पर पूरा पानी जो है वो गिरा दिया है इस से आगे बढ़ेंगे तो इसके अंदर अ और यह वाला साइट कैसा होगा सूखा होगा तो इस प्रकार की वर्षा को हम क्या कहते दोस्तों प्रतिरोधी वर्षा कहते हैं यानि बीच में रोग करके पहले बारिश करवा लेगा फिर बोलेगा हवाय तुम लोग चले जाओ ऐसे ठीक है आव इसका जो है हम explanation देखते हैं करवा अधवा विशाल महासागर से आने वाले पहण वाष्पवयूग्त होते है मैं परवत के अनुसार पवन उर्दरजिशा में परवत आ गयैं पहाड आ दो किने अब यह सर्ब फॉह जाएंगी जब यह ऊपर पहुंच जाएंगे तो घंडी यह करें प्रदामन कम हो जाता उने बरशती है और फिर श्रिंखलाओ की रुखाव्टों के कारण प्रतिरोद प्रकार की वर्शा थीए है अब शुनूदे भंपवानं की भाग की और का आधिक प्रमाण में वर्षा अधी होती है मतलuve मालो यह परवत है तो इस और क्या होगी जाधा वारिश होगी और फिर ना के परवर款 लांगमें पर पर पवं में की स्थित्वास्प की मात्रह कैसी हो जाती है अधर ना की Damit इसको कहेंगे ठीक है किसको कहेंगे आप इसमें देखो प्रदेश किया वारिश नहीं और इदर अधिक वर्षा का प्रदेश फिर ब्रदेश पुरवक्यों निचला प्रदेश वर्द्दी ऐसे तदो करोट है शेख यह जा रहा है यह भाहते ओंधी है थंडी हो bluff थंडी होते बाद यह आपश कर दिया यह कम बारिश करए दिरी च्था पूरा सुप गया और यह भिप merci ने निगता व्रड़ी काम होँ तो वाष्पधारण चमता बढ़ेगी जब उपर पहुंचाए तो व वरिद्धी वाश्पधारण चम्ता में व्रिद्धी तुछ और शोर किम कम व्रिष्ट को प्रिष्टे और ύस में भारतिय विचार करते हुए मोशनमी वर्षा का परिणाम अधिक होता है हमने इस संबंद की जानकारी पिछली कच्छा में प्राप्त किये इसको छोड़ो और अब हम आ जाते हैं हमारे तीसरे टाइप की वर्षा पे जू क्या है प्यारे बच्छों चक्रवाती यह वर्षा क्या है यह कैसे होती है इसको जरा बताना तो इसको आप डाइग्राम की आते हैं तो वही पावनों के कारण जा पावन ऐसे वहां पर हमारे वातावरण में कुछ स्पेसिफिक कंडिशन होती है सिचुएशन बनती है तो जो हवा आई वह ऐसे गोल-गोल करके चक्रागार गूमने लगता है ठीक है हवा गूम रही है बराबर तो क्या होगा क्योंक हो जाएगी क्योंकि बादल बनेंगे तो इसके अंदर वाटर वेपर है न वह भी और इस प्रकारते साइड साइड में क्या हो जाएगी वारिश जो है यह होती जाएगी तो जैसे जैसे चक्रवात आगे बढ़ता रहेगा वैसे वैसे जो वर्षा का जहतर है वह आपको दे होए आएसे करके चक्रवात है यह ना चक्रवात केंद्र की और आसपास के प्रदेश से हवा चक्रकार पंतती से आने लगती है और केंद्र भाग में इस्तिद हवा उचाई पर जाने लगती है ठीक है बाजू-बाजू से तो हवा आ रही है अब जो केंद्र में है वह उपर की तरफ जाती है यह उचाई पर जाने थाद देखने के लिए मिलता है उसका चेत्र भी विस्त्रित होता है उसकीज़ा उश्रकटी बंध में होने वाला ये जो चक्रवात वर्षा है जो प्रतिरोधी प्रकार की वर्षा संसार के अधिक छेत्रों में होती है सुनिए का कौन कौन सी वर्षा कहां कहां पर होती है तो सबसे जादा अगर देखा जाये तो वर्ड में प्रतिरोधी प्रकार की वर्षा होती है दूसरी राइप और आरोही वर्षा यह प्रादेशिक शुरूप की होती है यह एक रिजन में प्रटिकुलर्ली होती है और तो कभी अकाल जैसी आप द्याहों का सामना करना पड़ सकता है तो दोस्तों में आ अप सबी लोगों को तो यह था हमारा टाइप सौन्सार में वर्षा का वित्रन बताया गया है तो आप मैप को देख करके समझ सकते हो कि किसे प्रकार से वर्षा का वित्रण हमें हमारे पूरे वर्ड में देखने के लिए मिलता है विश्व में ठीक है जैसे इसमें से आप देख करके समझ सकते हैं जहां पर भी आपको ऐसा कलर दिखाई देगा वहाँ पर आप समझेगा कि 500-1000 mm तक की वर्षा हो रही है और 500 से कम वाले का ऐसा भी उपकरन के बारे मिलीमीटर मुट है ऑपकरन मिलीमेटर माप जाता है तो यह तो हम बात में देखेंगे जरा इसको समझ लेते कि कहां कहां पर किस प्रकार से वर्षा होती है तो जहां पर वर्षा 1000 से अधिक है देखिए यह आपके हो जाएंगे ट्रॉपिकल रीजन मतला विश्वत विप्तिय प्रदेश होंगे विश्वत रेखा के पास वाले ज गरम होनी के विज़े से पानी ऊपर जाएगा ऊपर जाकर करके ठंडा होगा और बारिश करेंगा तो यह इसका कारण हो सकता है पिर ऐसा वाला आपको तो धोड़ा समझ शितोशनवाली में जाएंगे तो वहां पर देखो तीक है फिर उसकी बाद यह तो आपको ऐसे जो हम नेक्स वीडियो में कवर करेंगे तो यह होता है इसमें तो प्र बारिश होती है इसमें फूरा देल स्की में होता है फिर पानी यह होची बनाद इकठा होता है वह प्र है या फिर 25 है कितना है वो हम यहां पर यहां पर चेक कर सकते ठीक है और एक चबूतरी पर इसको रखोगे तो वह ज्यादा अच्छे से आपको सही accurate data दे पाईगा क्योंकि आपने इसको पतलब ऐसे जगह रखना जहां पर कहीं पर क्या हो अवरोध ना धेक है तो यहां पर उसी कुपा के बारे में बताएं मतलब वर्षह मांपक के लिए वर्षह मांपक खुले जमीन पर 30 cm सम्तल बांगर उस पर रखा जाता है अब यहां पर यह आप जानते हैं यह में आपको बता दू पर उसके कितना पानी तो एक मिलेमीटर मतलब वर्षा की परत को न बने देते हुने न जमीन न वहन ढ़ते हुए इकठठा किया जाये तो कितना पानी इ 생겼ंसे उत् Star किलोमेटर में जो आपका एक वर्ग किलोमेटर मतलब ज्यादा होता है ऐसे मानलो है वर्षा होई तो तो 10 लाक लिटर पानी जो है वह उपलब्द होता है ठीक है कितना 10 10,000,000 लीटर याई अगर हम पानी को मानलो कहीं पए वैसे तो पानी किस अगर हमने नहीं सुख के वह सीधा सीधा जमीं के ऊपर आ गिर रहा है ठो एक वर्ग किलूमेटर में कितना पानी उजाएगा 10 लाक लीटर पानी हो जाएगा समझे तो एक मेली मेटर वर्षा अर्धात इतना होता है बाद समझ में आईए आप सभी लोगों को ठीक है चलिए और फिर आपको एक और बात बता देती हूं हिम वरिष्टी का मापन कैसे करते हैं जैसे हम लोग वर्षा को माप रहें वैसे ही हिम पाथ होता है मत接下來 ही जो बयराट की बारिखी होती है उसको कैसे माप सकते हैं तो वर्षा मापड़त गहें क्ला सरी हैं हम देखते हैं जो अब बरफ लिया है वो पिघल जाए तब तक हम उसको गरम करेंगे और उससे प्राप्त जो पानी है पानी का मापन करना होता है और 120 मिली मिटर की बरफ की परत रहेगी इतने बारिश के समान होगी आप इसको यहां से ऐसे समझ सकते हैं ठीके दोस्तों यहां पर लिया अब उसके हम पढ़ेंगे प्यारे दोस्तों हमारे अगले वीडियो में ठीक है अमली वर्षा देखेंगे और वह अना टॉपिक देखेंगे फिर उसके बाद आपका यह चैप्टर हो जाएगा खतम ठीक है तो आज के लिए इतना ही मिलते है निक्स वीडियो में सब लोग अपना ध्य आपको नमस्ते